YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
बीजेपी सरकार अब किसानों तक पहुँचने के लिए अपना रास्ता तैयार कर रही है। इसके लिए बीजेपी सरकार किसान मोर्चा के सदस्यों से मिलेगी और इसके बाद गुरुग्राम में तीन दिन प्रशिक्षण शिविर लगाएगी और जिसकी तैयारियाँ जोरों से शुरू हो गई है। इस प्रशिक्षण शिविर में कई राष्ट्रीय स्तर के नेता शिरकत करेंगे। सुबह 11 बजे से इस शिविर की शुरुआत की जाएगी। बताया जा रहा है कि इस शिविर का मुख्य उद्देश्य सरकार की सभी योजनाओं और नीतियों को किसानों तक पहुंचाना है, ताकि सभी किसानों को सरकार की हर योजनाओं का फायदा पहुँचे और उन सभी का फायदा मिल पाए। इस शिविर में मंत्री और कृषि एक्सपर्ट समेत तमाम संगठनों के दिग्गज नेता किसान मोर्चा के सदस्यों को जानकारी देकर उन्हें सशक्त करने वाले हैं। साथ ही माना जा रहा है कि बीजेपी सरकार 2019 के लिए किसानों के बीच सरकार की अच्छी छवि बना रही है।
भारतीय जनता पार्टी अपने सारे कार्यकर्ताओं और नेताओं का प्रशिक्षण करती रहती है। इस निमित्त किसान मोर्चा गुरुग्राम में यहीं इसी स्थल पर 18 से 20 मई को अपना प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाने जा रही है। 18 मई को सुबह 11 बजे हमारा उद्घाटन सत्र होगा और 20 मई को दोपहर भोजन के उपरांत ये सत्र, ये कार्यक्रम समाप्त होगा।
लेकिन क्या है कि किसानों से संबंधित जो प्रशिक्षण वर्ग है, ये बहुत इम्पोर्टेंट वर्ग है। इसमें क्या है कि हमारा जो हरियाणा प्रांत है, ये किसान प्रदेश है, किसान प्रदेश के नाम से जाना जाता है। इसलिए हमारे प्रदेश में ऐसा प्रशिक्षण वर्ग होना ही एक बहुत बड़ी बात है। हमारे लिए भी, हमारे कार्यकर्ता के लिए भी बहुत बड़ी, एक तो हमें बहुत सी जो केंद्र की योजनाएँ हैं और जो प्रदेश की योजनाएँ उनको बारीकी से सीखने का जो हमारे कार्यकर्ता को मिलेगा।